हाय दोस्तों, मैं Upendra Gupta फिर से अपने Upendra Gupta tech channel में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज की वीडियो में ये क्लियर करने वाला हूं इस बात को लेकर, जैसे कि आपके पास laptop है या पीसी है, तो अगर आप उसमें software install करते हैं तो कभी-कभी डिस्प्ले नहीं होता है, मतलब वो दिखाता नहीं है, जो ऐप इंस्टॉल करते हैं उसका आइकन नहीं दिखाता है। तो आप सोचने लगते हैं कि software install ही नहीं हुआ, कहाँ गया, किधर गया। तो दोस्तों टेंशन लेने की बात नहीं है, मैं उसी के बारे में आज क्लियर करने वाला हूँ। जो आप software install करते हो वो laptop में ही रहता है, पर वो सेटिंग के अंदर छुपा रहता है, आपको पता नहीं होता, ठीक है। तो दोस्तों मैं चलता हूं अपने desktop पर लेकर और आप सभी को दिखाता हूं किस तरह क्या किया जाए कि वो जो ऐप है वो डिस्प्ले पर शो करने लगे, ठीक है। तो चलते हैं दोस्तों अपने laptop की स्क्रीन पर और देखते हैं कैसे क्या होता है।
यहाँ पे सबसे पहले सिस्टम की स्क्रीन पर आ जाएंगे। सिस्टम की स्क्रीन पर आने के बाद मैं बताता हूँ आप सभी को, अगर यहाँ पे देख सकते हैं कोने में मेरा इतना ही ऐप दिखा रहा है। अगर आप इंस्टॉल तुरंत किए हैं तो यहाँ पे शो नहीं हो रहा है आइकन उसका, तो आप टेंशन नहीं लीजिए क्योंकि ये सेटिंग में छुपा रहता है, उसको निकालना पड़ता है। तो यहाँ पे आप विंडो वाले बटन पर क्लिक करेंगे, ठीक है, डिस्प्ले पर। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि इतना ऐप दिखा रहा है। फिलहाल यहाँ पे नीचे आएंगे, यहाँ पे आल ऐप पर क्लिक करेंगे। आल ऐप पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि एबव फोटो सेवन मेरा नहीं दिखा रहा था। मैं इसको यहाँ से राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक करके माउस से और यहाँ पे बाहर निकाल देता हूँ, ठीक है। इस तरह से मेरा एबव फोटो सेवन का आइकन डिस्प्ले पर आ गया, ठीक है। देख सकते हैं कि मैं इंस्टॉल किया था, ये छुपा हुआ था सेटिंग में। फिर से मेरा ईमो नहीं दिखा रहा है, मैं ईमो को निकाल के दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे फिर से जाएंगे आल ऐप पर और आल ऐप पर जाने के बाद फिर से मैं यहाँ पे ईमो देख लूँगा कहाँ पर है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा ईमो यहाँ पे पड़ा हुआ है, ठीक है। तो मैं इस ईमो को लेफ़्ट क्लिक करके अपने माउस को लेफ़्ट क्लिक करके यहाँ पे स्क्रॉल करके अपने डिस्प्ले पर ला दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि इसका भी आइकन आ चुका है, ठीक है। इस तरह से जो software install करते हैं, अगर यहाँ पे डिस्प्ले नहीं होता है, उसका आइकन नहीं शो होता है, तो यहाँ से आप विंडो पे जाके विंडो पर जाके यहाँ पर क्लिक करके यहाँ पे देख सकते हैं कि चार ऑप्शन मिलेगा आपको और यहाँ पे आपको कुछ करना नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पे नीचे आना होगा, यहाँ पे आल ऐप पर, यहाँ पे आल ऐप में आपको जितना भी software install किए होंगे यहाँ पे सब software आपको मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ से आप सिंपली इसे निकाल सकते हैं, ठीक है। और इसी तरह विंडो पर जाके आल ऐप में जाके अपने माउस का लेफ्ट बटन क्लिक करके स्क्रॉल करके डिस्प्ले पर ला देंगे, उसका जो लोगो होगा यहाँ पे दिखाने लगेगा, उसका आइकन दिखाने लगेगा। जब क्लिक करेंगे तो ये ओपन बराबर होगा, ठीक है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि ये video आप सभी को पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, video को शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, कमेंट करके बताइए आपको कैसा video चाहिए, ठीक है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए क्योंकि मैं ऐसा ऐसा video लाता रहता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।